इस लेख में हम आपको बताने जा रहे हैं, पानी पीने का सही तरीका सुनने में बड़ी ही फालतू सी बात लगती है, लेकिन है बहुत ही महत्वपूर्ण। ये सच है कि पानी पीने के भी नियम होते हैं और ये हमारे स्वास्थ्य पर बहुत ज्यादा प्रभाव डालते हैं। ये भी पूरी तरह सत्य है कि ज्यादा पानी पीने के फायदे आपको अपनी लंबी उम्र के रूप में मिलते हैं, लेकिन सिर्फ ज्यादा पानी पीने से भी कुछ नहीं होगा यदि आपको पानी पीने के नियम तरीके नहीं पता है तो। हम सब बचपन से ये सुनते आ रहे हैं कि पानी ज्यादा पीना चाहिए, लेकिन क्यों पीना चाहिए आज तक किसी ने नहीं बताया। अगर आपने आयुर्वेद का नाम सुना है तो उसमें बहुत ही अच्छे से पानी पीने के बारे में बताए गए हैं। दरअसल काफी हद तक आपका स्वास्थ्य इस बात पर निर्भर करता है कि आप कितना पानी पीते हैं, कब पीते हैं और किस तरीके से पीते हैं। अगर आप किसी से ये कहोगे कि पानी सही तरीके से नहीं पीने पर आपको भयंकर बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है तो वो इस पर विश्वास नहीं करेंगे। लेकिन ये सौ प्रतिशत सच है। पानी की कमी से या गलत तरीके से पीने पर आपको क्या नुकसान हो सकते हैं, ये सब भी आज हम हमारी पोस्ट में आपको बताएंगे। आपको पता होना चाहिए कि हमारा शरीर जिन चीजों से बना है उनका सत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी ही है। अब आप हिसाब लगाइए कि जिस चीज की शरीर को बनाने में इतनी बड़ी भागीदारी है वो साधारण तो हो नहीं सकती। पानी के बिना हम जीवित ही नहीं रह सकते। इसीलिए पानी पीने का सही तरीका जानना हमारे लिए जरूरी है ताकि हम हमेशा स्वस्थ रह सकें। चलिए फिर शुरू करते हैं। पानी पीने का सही समय और तरीके। नंबर एक, सुबह उठते ही एक गिलास पानी जरूर पिए। कई लोग क्या करते हैं कि सुबह उठते ही सबसे पहले चाय की तरफ भागते हैं। ये गलत है। सुबह उठते ही सबसे पहले आप बिना कुल्ला किए कम से कम एक गिलास पानी जरूर पिए। इससे होगा ये कि जो प्राकृतिक लार रात भर आपके मुंह में बनी वो आपके पेट में चली जाएगी। ये लार अति फायदेमंद होती है। नंबर दो, कभी भी खड़े होकर पानी ना पिए। ये बीमारी लगभग पिचासी प्रतिशत लोगों को है। अगर दिन में दस बार वो पानी पीते हैं तो उसमें से आठ बार खड़े होकर ही पानी पीते हैं। आप शायद सोच भी नहीं सकते कि आपकी ये आदत उम्र ढलने के साथ साथ आपका चलना भी मुश्किल कर सकती है। जी हां, खड़े खड़े पानी पीने से घुटनों में दर्द की समस्या हो जाती है और समय के साथ बहुत ज्यादा बढ़ सकती है। बल्कि इतनी बढ़ सकती है कि चलना तो क्या, एक बार बैठने के बाद आपको खड़े होने में भी काफी दर्द महसूस करना पड़ सकता है। नंबर तीन, खाना खाने के एक घंटा पहले पानी पी लें। मान लीजिए आपका सुबह खाना खाने का टाइम नौ बजे का है तो आप आठ बजे ही पेट भरकर पानी पी लीजिए। इसके बाद बाद पानी ना पिए। इसका कारण यह है, एक तो पानी पेट में बहुत ज्यादा जगह घेर लेता है, इससे आप सही से खाना नहीं खा पाएंगे। दूसरा, यह शरीर में भोजन के टूटने में परेशानी पैदा कर सकता है। नंबर चार, खाना खाने के बाद भी एक घंटे तक पानी ना पिए। यह भी पानी पीने का नियम है कि जिस तरह खाने से ठीक पहले पानी नहीं पीना है, उसी तरह खाने खाने के बाद भी आपको पानी पीने के लिए एक घंटे का इंतजार करना चाहिए। ऐसा करना आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभकारी होगा। इसका भी कारण है, दरअसल होता क्या है कि जब हमें भूख लगती है तो हमारे शरीर में जठराग्नि पैदा होती है और जब हम खाना खा लेते हैं तो यही जठराग्नि उस खाने को जलाने यानी पचाने का काम करती है। लेकिन सोचिए, अगर आपने खाना खाते ही एक गिलास पानी पी लिया तो क्या होगा? वो जठराग्नि बुझ जाएगी, मतलब शांत हो जाएगी। ऐसे में अब आपका खाना कैसे पचेगा? अब सारा लोड आ गया लीवर पर, मतलब अब दो समस्याएं होंगी। एक तो लीवर कमजोर होगा और दूसरा आपकी पाचन क्रिया गड़बड़ जाएगी। और अगर पेट से संबंधित समस्या होती है तो उसके साथ चार समस्या हो जाती है। ये तो आपने सुना ही होगा। इसीलिए इस वाले पानी पीने का खास तौर से ध्यान रखें। नंबर पांच, पसीना सूखने तक पानी ना पिए। गर्मियों के मौसम में हमें थोड़ा सा काम करते ही बहुत ज्यादा पसीना आ जाता है, या फिर कई बार हम क्या करते हैं कि दौड़ते भागते हुए आते हैं और सीधा पानी की ओर लपकते हैं। ऐसा करना बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। इससे सर्द गर्म जैसी समस्या तो हो ही सकती है, बल्कि आपको हार्ट अटैक भी आ सकता है। ऐसे बहुत सी घटनाएं हो भी चुकी हैं। इसलिए जहां तक हो सके हमें कोशिश करनी चाहिए कि पहले हमारा पसीना सूख जाए, उसके बाद ही पानी पीना है। अगर फिर भी आपको बहुत ज्यादा जल्दी है तो आप पहले अपने सिर पर थोड़ा पानी डालें। इससे आपके शरीर और दिमाग का तापमान थोड़ा कम हो जाएगा। उसके बाद आप पानी पी सकते हैं। नंबर छह, ज्यादा ठंडा पानी की ज्यादा पानी पीने के फायदे होते हैं, लेकिन ज्यादा ठंडा पानी पीने के नुकसान ही होते हैं। एक तो ठंडे पानी को पचाने में शरीर को बहुत जोर लगाना पड़ता है क्योंकि यह बहुत भारी होता है। दूसरा, इससे आपकी आंत सिकुड़ जाती है, जिससे आपका मल कठोर हो जाएगा और आपको कब्ज जाएगी। जो लोग ज्यादातर बैठे रहते हैं, कोई शारीरिक श्रम नहीं करते, उन्हें यह परेशानी बहुत जल्दी हो सकती है। इसलिए जितना हो सके नॉर्मल मटके का पानी पीने की कोशिश करें। फ्रिज का पानी हमें दिन ब दिन बीमार बनाता जा रहा है, इससे जितना हो सके बचने की कोशिश करें। चाहे गर्मी हो या सर्दी, गुनगुना पानी हमारे स्वास्थ्य के लिए सर्वोत्तम माना जाता है। नंबर सात, फलों के साथ पानी ना पिए। फल खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, लेकिन हम गलती कर देते हैं उनके ऊपर पानी पीकर। फल अम्लीय होते हैं और ये पानी के साथ क्रिया करके एसिडिटी बना देते हैं, जिससे हमें बहुत प्रॉब्लम होती है। इसके साथ आपको असहज महसूस हो सकता है, जैसे बेचैनी या फिर जी मितलाना जैसी दिक्कतें सामने आ सकती हैं। नंबर आठ, हर रोज कम से कम तीन लीटर पानी जरूर पिए। हर आदमी हर रोज अलग अलग मात्रा में पानी पीते हैं, ये सही है, लेकिन एक बात हमेशा याद रखें कि हर रोज आपको कम से कम तीन लीटर पानी पीना ही पीना है। पानी सिर्फ प्यास बुझाने के काम ही नहीं आता है, और भी कई काम है। पानी के जैसे शरीर में जमा गंदगी को मूत्र के साथ धीरे धीरे बाहर निकालते रहना। अगर आप पर्याप्त पानी नहीं पीते हैं तो आपके शरीर में विषाक्त पदार्थ इकट्ठा होने शुरू हो जाते हैं और धीरे धीरे करके गंदगी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। उसके बाद आदमी के पास बीमार होने के अलावा कोई चारा नहीं बचता। इसलिए हर रोज कम से कम इतना पानी तो जरूर पिए जितने की शरीर को आवश्यकता है। ये पानी पीने के नियम तरीके हमेशा ध्यान में रखें। नंबर नौ, ऊपर से डालकर पानी न पिए। हम लोग क्या करते हैं कि पानी का गिलास भरते हैं कि और ऊपर से मुंह में डालना शुरू कर देते हैं। ऐसा करना अपने शरीर के साथ धोखा करना होता है। आयुर्वेद के अनुसार ऐसा करने वाले लोगों की किडनी खराब होने से भगवान भी नहीं बचा सकते। पानी हमेशा मुंह लगाकर पीना चाहिए, यही पानी पीने का सही तरीका होता है। नंबर दस, रात को सोने से ठीक पहले पानी ना पिए। यह भी एक बहुत बड़ी गलती है और अगर रोज रोज इसको दोहराया जाएगा तो ये आपके लिए बहुत बड़ी समस्याएं खड़ी कर देगा। असल में रात को सोने से पहले जब आप पीते हैं तो उससे आपके दिमाग को ऑक्सीजन मिल जाती है और ऑक्सीजन होने के कारण आपका दिमाग दौड़ना शुरू कर देता है। आपके दिमाग में तरह तरह के विचार आने लगते हैं, इससे आपकी नींद में बाधा उत्पन्न होगी। आप रात को अच्छी तरह से सो नहीं पाएंगे। अगर ऐसा आप लगातार करते रहे तो आप में चिड़चिड़ापन और थकान, उदासी की समस्या शुरू हो जाएगी। इसलिए जितना भी पानी पीना हो सोने से आधे घंटे पहले पी लें। नंबर ग्यारह, चाय पीने के तुरंत बाद या पहले पानी ना पिएं। हम अक्सर देखते हैं कि कई लोगों को चाय का कप पकड़ते ही वो पहले पानी की मांग करते हैं और पानी पीते हैं। ये गलत बात है। इस तरीके से पिया गया पानी आपके दांतों को नुकसान पहुंचाता है, साथ ही ये आपके बॉडी टेम्परेचर को नॉर्मल करता है। तो ये थी हमारी पोस्ट पानी पीने का सही तरीका जो आपने पढ़ी। जितने भी पानी पीने के नियम तरीके हमने आपको बताए, उनमें से कौन सा पानी पीने का सही तरीका आपको सबसे अच्छा लगा, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। पोस्ट को लाइक और शेयर करें।